नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यहाँ पे बात करेंगे north west and north India. Chapter number ten चल रहा है, Sharqi Dynasty, Lodi Dynasty और कश्मीर बचा हुआ है इस पर्टिकुलर चैप्टर में। इन तीन चीजों के बाद चैप्टर खत्म होगा। देखते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में कितना खत्म कर पाते हैं। तो हमने देखा कि तिमूर का इन्वेजन हुआ और तिमूर के इन्वेजन के बाद जो तुगलक डायनेस्टी का राजा बैठा हुआ था सुल्तान महमूद तुगलक, ये अब दिल्ली छोड़ के भाग गया और तिमूर ने कतई तबाही मचा दी। मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि दिल्ली में तो ऐसी मारा काटी मचाई तिमूर ने, इतना बुरी तरीके से दिल्ली को नेस्त नाबूद कर दिया। देखो, एक चीज होती है लूट के वापस ले जाना, एक चीज होती है कि चीजों को तोड़ देना, बर्बाद कर देना। कुछ ये किया था तिमूर ने। तिमूर के तो नाम पे रख रखा है नाम ये करीना कपूर और सैफ अली खान ने अपने बेटे का, तभी तो इतनी कंट्रोवर्सी हुई थी। मतलब ये जो राजा था ना मंगोल शासक तिमूर, इसने बिल्कुल ही दिल्ली निस्तो नाबूद कर दी। कई कहते हैं सौ साल से ज्यादा तक दिल्ली इस पर्टिकुलर अटैक से उभर नहीं पाया था। कितने लोगों को मारा था। क्योंकि क्या था कि तुगलक की जो आर्मी थी वो तो हार गई थी, तुगलक राजा भाग गए थे, तो दिल्ली के लोग अपने आप पे आ गए। तो उन्होंने खुद जो थोड़े बहुत उनके पास चाकू तलवारें थी उससे लड़ने लगे। अब तैमूर की ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के सामने क्या ही लड़ोगे? उनके आदमी कुछ भी कर रहे हैं, किसी भी घर में घूम रहे हैं, किसी को भी मार रहे हैं, किसी की औरत साथ कुछ भी कर रहे हैं, तो हालत बहुत खराब थी। दिल्ली छोड़ के भाग गया था ये सुल्तान महमूद तुगलक। वैसे तो राजे थे लेकिन वहां भाग गए। पहले उन्होंने गुजरात में शरण ली, फिर ये मालवा गया। जब तक ये दिल्ली वापस लौट के आया तब तक सब बेकार हो चुका था। और दिल्ली को जो रजवाड़े थे, जो कि दिल्ली के अपने आप को गवर्नर मानते थे, दिल्ली के बिहाफ पे रूल करते थे, उन्होंने भी बोल दिया कि भाई कोई मतलब नहीं, हम आपके राज को मानते ही नहीं। अब देखिए, तुगलक वंश का राजा को बाकी सब लोग तो तब अपनी जी हुजूरी देंगे ना जब तुगलक वंश का राजा सच में राजा हो। अब ये राजा तो भाग गया तिमूर के अटैक पे। तो नेबरहुड ऑफ दिल्ली में जितने भी नोबल्स थे, जितने भी जमींदार थे, आसपास के जो भी गवर्नर्स थे, उन्होंने बोला हम तुगलक वंश के राज को मानते ही नहीं है। सबसे पहले अगर आप देखो तो नोबल्स में और प्रोमिनेंट जमींदार्स में और आसपास के जो प्रोविंसेस गवर्नर्स थे, उसमें एसर्ट इंडिपेंडेंस को एसर्ट करने वाले थे गंगा वैली में मलिक सरवर। मलिक सरवर फिरोज तुगलक का एक नोबल हुआ करता था। फिरोज तुगलक के समय से ये था। अब फिरोज तुगलक के बाद ये जो सुल्तान महमूद तुगलक था, इसकी बादशाहत को मानने के लिए मना कर दिया किसने? मलिक सरवर ने। मलिक सरवर लंबे समय तक वजीर भी रहा था, ओके, और उसको नॉमिनेट किया गया था to the eastern areas with the title Malik ush Sharq, lord of the east, okay. तो इसने बोल दिया सुल्तान ये महमूद तुगलक को कि भैया मैं तुम्हारी बादशाहत नहीं मानता हूं। और इसने अपनी जो राज स्थापित किया, उस राज के अंदर जो सक्सेसिव रूलर्स आएंगे ना, इन सबको एक टाइटल से माना जाएगा Sharqis.
तो मलिक सरवर को फिरोज तुगलक ने टाइटल दिया था मलिक उस शर्क, लॉर्ड ऑफ द ईस्ट, ठीक है ना, शर्क मतलब ईस्ट। तो इससे ही एक डायनेस्टी का नाम निकला शर्कीज। और इन शर्की सुल्तानों ने अपनी कैपिटल को बनाया जौनपुर, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में। मैं जौनपुर की लोकेशन पहले आपको दिखा चुका हूं। ये यहाँ पे अगर इंडिया है, ये यहाँ दिल्ली है, तो इधर कहीं आपका Sharqi Dynasty के जो जौनपुर वाला इलाका आता है वो यहाँ कहीं पे आता है। आपको मैंने पहले भी दिखा रखा है, प्रेजेंट डे जौनपुर की लोकेशन पे ही आप कह सकते हो कि Sharqi Dynasty थी। अच्छा, इस Sharqi Dynasty ने आर्किटेक्चर में भी काफी कुछ किया, बड़े-बड़े पैलेसेस बनवाए इन्होंने, मॉस्क बनवाए, मौजोलियम्स बनवाए। आज की डेट में बहुत कम मॉस्क और मौजोलियम बचे हुए हैं, ज्यादातर खत्म ही हो गए हैं। तो Sharqi Sultans ने जो भी यहाँ पे आर्किटेक्चर बनाया था वो काफी यूनिक भी था, ठीक है। उन्होंने सिर्फ दिल्ली स्टाइल को कॉपी नहीं किया, उसमें दिल्ली स्टाइल भी था। उन्होंने खुद की तरीके से भी कुछ चीजें इसमें ऐड की, लॉफ्टी गेट्स थे, ह्यूज आर्चेस थे। तो बिल्कुल दिल्ली के सुल्तानों जैसे इनका आर्किटेक्चर नहीं था, कुछ कुछ हद तक इनका आर्किटेक्चर अलग भी था। फिर जो Sharqi सुल्तान थे ये लर्निंग और कल्चर को भी प्रमोट करते थे। They were patrons of learning and culture. Poets and men of letters, scholars and saints assembled at Jaunpur and shed lustre on it. तो बहुत सारे पोएट्स, बहुत सारे लेटर्स, स्कॉलर टाइप के जो लोग होते हैं, सूफी संत आया करते थे। तो जो समय का सुल्तान होता था वो सूफी संत को बुलाता था, आइए साहब बैठिए, आप अपनी बात बताइए। कोई बहुत ज्ञानी आदमी है तो राज्य में फैल जाता था कि बड़ा ज्ञानी आदमी है, तो सुल्तान ने उसको बुलाया, तो सुल्तान ने बुलाया तो ज्ञानी आदमी आएगा, सुल्तान के साथ वाद विवाद करेगा। उसमें सुल्तान अगर खुश हो गया, क्योंकि क्या सुल्तान बीच में बैठा होता है, उसके आसपास मंत्री बैठे होते थे, तो ये मंत्री दिखाते थे कि देखो सुल्तान हम बड़े हैं। सुल्तान बोलता था कोई ज्ञानी आदमी आया तो ज्ञानी आदमी और मंत्रियों के बीच में एक वाद विवाद करा देता था, और अगर वो ज्ञानी आदमी मंत्रियों को विफल कर देगा तो सुल्तान खुश हो जाएगा। तो कुल मिला के जौनपुर नाम की जगह थी, इसको बोला जाने लगा शिराज ऑफ द ईस्ट। और आपको मैं बता दूं जौनपुर की एक और खासियत है, पद्मावत जिसने लिखी ना, मलिक मोहम्मद जायसी, ये भी आपके जौनपुर में रहा करते थे। ये जो पद्मावती जो मूवी बनी है ये पद्मावत के ही आप कह सकते हो एक लेख पे बनी हुई है, हालांकि टाइम अलग है। ये जो मलिक मोहम्मद जायसी था ये बहुत सालों, मतलब सौ, कई सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ साल बाद रहता था उस इलाके में, और उस समय तक हिस्ट्री काफी बदल चुकी थी। उस समय पे हिस्ट्री कितनी डॉक्यूमेंटेड थी, कितने डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल थे अलग-अलग ऑथर्स के पास, कह नहीं सकते। ऊपर से मलिक मोहम्मद जायसी की जो भाषा है वो इतनी ज्यादा आप कह सकते हो अतिशयोक्ति अलंकार से भरी हुई है कि उनके इस पद्मावत नाम के लेख के ऊपर उतना भरोसा वैसे होता भी नहीं है। खैर वो एक अलग टॉपिक है, उसमें हम लोग यहाँ पे नहीं घुसेंगे। अगर आप Sharqi सल्तनत की बात करो तो 100 साल से कम टिकी है Sharqi सल्तनत। At its height it extended from Aligarh in western Uttar Pradesh, Darbhanga in north Bihar. तो अलीगढ़ इन वेस्टर्न उत्तर प्रदेश से दरभंगा इन नॉर्थर्न बिहार, ये मैक्सिमम एक्सटेंड था इस Sharqi Dynasty का। इनके नॉर्थ में जो बाउंड्री थी वो नेपाल की बाउंड्री से लेके साउथ में बुंदेलखंड तक जाती थी। और ये जो Sharqi रूलर्स थे, they were eager to conquer Delhi but they were not successful in doing so. ये दिल्ली पे कॉन्कर करना चाहते थे पर उतने सक्सेसफुल हो नहीं पाए। फिर आप देखोगे कि लोदी सल्तनत की स्थापना हो गई दिल्ली में in the middle of fifteen century, और फिर Sharqi रूलर्स को सरदर्दी प्रोवाइड करना शुरू करेगा कौन? लोदी।
पर बाद में लोधी एम्पायर हरा देगा एक्चुअली में शर्की एम्पायर को। धीरे धीरे करके देखोगे तो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में जितना भी इलाका था शर्कीज का, उसके ऊपर पहले लोधी कब्जा करेगा। फिर उसके बाद आप देखोगे, अच्छा एक और चीज है, कहीं ना कहीं आप देखो तो लोधी अंपायर को दिल्ली से हटाने की भी कोशिश की थी किसने, आपकी शर्की किंगडम ने। लेकिन फिर 1484 में बहलोल लोधी जो कि रूलर था दिल्ली का, उसने जौनपुर कब्जा लिया और पूरे के पूरे शर्की किंगडम को फिर से दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। क्योंकि आप समझिए, दिल्ली सल्तनत अगर एक्सपेंशन करेगा तो सबसे पहले जो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश जौनपुर वाला इलाका है इसको कब्जाएगा। तो अगर दिल्ली सल्तनत में कोई ताकतवर राजा बैठा है और अगर उसको चारों तरफ एक्सपेंशन करना है तो डिफॉल्ट में सबसे पहला एक्सपेंशन किसकी तरफ होगा, वो होगा आपका ईस्टर्न उत्तर प्रदेश की तरफ। क्योंकि ये वो इलाका था जो कि हमेशा से दिल्ली सुल्तानों के अंदर था। ठीक है, मलिक सरवर ने इसको भले ही अलग कर दिया था सुल्तान महमूद तुगलक के बेवकूफी के बावजूद। बेवकूफी क्या, सुल्तान महमूद तुगलक उस हिसाब का इंसान था ही नहीं, वो झेल ही नहीं पाया तिमूर के अटैक को। तो तिमूर के अटैक के बाद जो Sharqi Dynasty बनी थी, बाद में जब Lodi डायनेस्टी आएगी सबसे पहले इस इलाके के जौनपुर के ऊपर कब्जा करेगी अपना। राजस्थान के ऊपर भी और ईस्टर्न राजस्थान के ऊपर भी कब्जा करने से पहले पहले ये ईस्टर्न उत्तर प्रदेश को कब्जाएंगे, क्योंकि ये इलाका लंबे समय से आपका दिल्ली सल्तनत के अंदर ही था और यहाँ पे शर्की किंग खत्म हो जाएगा। तो सौ साल से कम टिकी Sharqi Dynasty. एक समय पे तो Sharqi Dynasty के कुछ रूलर्स ने दिल्ली सल्तनत तक के ऊपर कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन बहलोल लोदी जब आया उसने Sharqi Dynasty को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। कुछ समय तक ये जो शर्की किंग था वो चुनार नाम के फोर्ट में रहता रहा। उसको लगा कि कैसे ना कैसे करके बहलोल लोदी से मैं अपना किंगडम वापस जीत लूं, लेकिन उसने कोशिश भी की, उस कोशिश में वो हारता गया और फाइनली वो सोच सोच के ही मर गया कि मैं कभी इस पर्टिकुलर जगह को वापस जीत पाऊंगा। मतलब फिर से Sharqi Dynasty नहीं बनी, वो दिल्ली सल्तनत का ही पार्ट रही, फिर ये आखिरी शर्की किंग भी यहाँ पे मर जाएगा। अच्छा, दिल्ली सल्तनत के रूलर्स के कमजोर होने के बाद, तिमूर के अटैक के बाद ये जो Sharqi Dynasty बनी, इससे लोगों की लाइफ पे एक पॉजिटिव इंपैक्ट आया। क्योंकि जब दिल्ली में गवर्नमेंट कोलैप्स करेगी तो लॉलेसनेस आ जाएगी जमीन पे। उस लॉलेसनेस को कंट्रोल करने के लिए इन शर्की रूल्स ने लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन किया। एक बहुत बड़ा जौनपुर के आसपास का जो इलाका था, और कुछ लंबे समय तक जब दिल्ली सल्तनत के रूलर्स एब्सेंट थे तो उस समय पे जो शर्की सुल्तान थे उन्होंने एक्सपेंशन भी किया और कंसोलिडेशन भी किया। तो उसके चलते आसपास के इलाके में जहां जहां पे भी इनका राज था वहां पे लॉ एंड ऑर्डर इन्होंने ओवरऑल बढ़ाया। प्लस ये जो रूलर्स ऑफ बंगाल थे, अब जब रूलर्स ऑफ बंगाल को दिखा कि भाई दिल्ली सल्तनत गायब है, दिल्ली सल्तनत का रूलर गायब है, तो ये जो बंगाल के रूलर्स थे वो भी अपने आप को वेस्ट एक्सपेंड करने की कोशिश करेंगे, लेकिन वेस्ट में यहाँ पे जौनपुर के आसपास के इलाके में बैठा था शर्की रूलर्स। तो बंगाल के रूलर्स इन शर्की रूलर्स की वजह से ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में एक्सपेंड नहीं कर पाए। Okay, Above all, they established a cultural traditions which continued long after the downfall of Sharqis.
मतलब Sharqi Dynasty ने जिस प्रकार के कल्चर को प्रमोट किया, उनके खत्म होने के बाद, Sharqi Dynasty खत्म होने के बाद फिर से दिल्ली सल्तनत का राज आने के बाद भी वो कल्चर वहां पे एग्जिस्ट रहा, वो खत्म नहीं हुआ। फिर तिमुरिद इन्वेजन के बाद आप देखोगे कि एक डायनेस्टी आएगी saiyiddynasty दिल्ली में। तो ये जो आपका तुगलक डायनेस्टी का डाउनफॉल हुआ है और इसके बाद जब Lodi dynasty आई है, उसके बीच में जो डायनेस्टी आई है वो saiyiddynasty है। और ये saiyiddynasty बिल्कुल ही नकारा थी, किसी काम की नहीं थी, इसमें कुछ खास रूलर वगैरह थे नहीं, तो इसीलिए saiyiddynasty के समय पे जो शर्की वगैरह थे वो चल भी रहे थे। तो बहुत सारे अफगान सरदार थे। देखिए जब saiyiddynasty दिल्ली में बैठी तो बहुत सारे अफगान सरदारों ने अपने आप को पंजाब में सेटल किया। अब इन अफगान सरदारों में एक सरदार था bahlullodi। सरदार का मतलब ओवरऑल एक ट्राइब का राजा, एक ट्राइब का आप कह सकते हो कि जो मुखिया होता है वो आप इसको कह सकते हो सरदार। और आपको पता है कि अफगानिस्तान में ट्राइबल कल्चर बहुत चलता है। तो एक अफगान सरदार था bahlullodi, और bahlullodi को इक्ता मिला हुआ था सिरहिंद का। अब ये इक्ता कौन देगा? तो ऑब्वियस सी बात है saiyiddynasty को रूरल देगा। bahlullodi ने खोकर्स की पावर को यहां पे सप्रेस किया। एक वॉर लाइक ट्राइब थी जिसका नाम था खोकर। ओके, ये काफी फियर्स ट्राइब थी। ये खोकर्स पंजाब रीजन में ही एक्टिव थे। ओके, और एग्रीकल्चरल ट्राइब थी और बहुत डेडली एग्रीकल्चरल ट्राइब थी। तो इस एग्रीकल्चरल ट्राइब को कंट्रोल करना बहुत ज्यादा जरूरी था अगर इन अफगान सरदारों को अपनी लीडरशिप दिखानी थी। तो इन खोखरों को दबाया bahlullodi ने। ठीक है भाई, पूरे पंजाब के ऊपर bahlullodi का दबदबा चलने लगा। फिर दिल्ली के रूलर ने bahlullodi को बुलाया कि भाई ये जो मालवा का रूलर है हमारे ऊपर अटैक कर रहा है, हमको बचाओ। bahlullodi ने इस चीज में saiyiddynasty के रूलर की मदद की। लेकिन फाइनली आप देखोगे कि bahlullodi saiyiddynasty की कुर्सी के ऊपर अपना कब्जा जमा लेगा, ओवरऑल saiyiddynasty को डिपोज कर। देखो saiyiddynasty का, देखिए जब भी आप दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ोगे ना, आप ज्यादा सुनोगे नहीं saiyiddynasty के बारे में। रीजन क्या है कि saiyiddynasty को उतना इंपॉर्टेंट माना नहीं गया हिस्ट्री में। आप केवल खिलजी डायनेस्टी के बारे में सुनोगे, आपकी ये स्लेव डायनेस्टी के बारे में सुनोगे जो ममलूक डायनेस्टी थी आपकी, फिर आप तुगलक वंश के बारे में सुनोगे, आप लोधी सल्तनत के बारे में सुनोगे, लेकिन आपने ज्यादा saiyiddynasty के बारे में नहीं सुना होगा। bahlullodi ने अपने आप को 1451 एडी में क्राउन कर लिया, राजा बना लिया, जब दिल्ली का saiyiddynasty का रूलर मर गया। और इससे saiyiddynasty खत्म हो गई और आएगी Lodi dynasty। Lodi dynasty की एक खास बात थी कि Lodi dynasty के जो रूलर्स थे दे वर अफगान इन ओरिजिन, और इससे पहले के जो दिल्ली सल्तनत की डायनेस्टीज थी वो टर्किश थी ओरिजिन में। तो Khilji, slave dynasty, Tughlaq dynasty, ये सब टर्किश थी ओरिजिन में। When it comes to Lodi dynasty, Lodi dynasty was Afghan in origin. ये एक फैक्ट है, हो सकता है किसी एमसीक्यू में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन की तरह आपसे पूछ दिया जाए।
फिर आगे बात करते हैं। The Lodis dominated the Ganga, upper Ganga valley and the Punjab from the middle of the fifteen century as distinct from the earlier Delhi rulers who were Turks, the Lodis और अफगान्स। ये मैंने आपको बता दिया। अपर गंगा वैली और पंजाब के ऊपर कब्जा था इन लोधियों का from the middle of the fifteen century, और चौदह सौ इक्यावन पे ही गद्दी पर बैठा था आपका बहलोल लोधी। ये मैंने आपको बता दिया। ओके, दिल्ली सल्तनत की आर्मी में अफगान्स यहाँ पे डोमिनेंट होने लगे थे और ओवरऑल पॉलिटी में भी अफगान्स डोमिनेट होने लगे थे। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब टर्किश राज था, टर्किश दिल्ली सल्तनत की डायनेस्टी थी, तब भी कुछ अफगान नोबल हुआ करते थे, लेकिन अब अफगानों को इंपॉर्टेंस यहाँ पे ज्यादा मिल रही थी। Okay, the growing importance of Afghan in North India was shown by the rise of Afghan rule in Malwa. Malwa में भी अफगान रूल आ गया। बहमानी किंगडम में भी आप देखोगे कि अफगानों को बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन दी गई थी। तो कुल मिला के एक समय ऐसा था कि टर्क्स डोमिनेट कर रहे थे पॉलिटी में, एक समय ऐसा है कि अफगान डोमिनेट कर रहे थे। हालांकि अफगान के डोमिनेशन का टाइम टर्क्स के डोमिनेशन के टाइम से थोड़ा कम है। फिर बहलोल लोदी की बात की जाए तो जो सबसे पहला टारगेट था बहलोल लोदी का, वो था Sharqi Dynasty को खत्म करना और शर्की रूलर्स को हराना। ओके, अभी शर्की रूलर्स भी अच्छा खासा अपने आप को सेटल कर चुके थे, अच्छा खासा अपने आप को कंसोलिडेट कर चुके थे, तो उनको हराना इतना आसान नहीं था। तो अब शर्की रूलर्स को अगर हराना है, ओके, तो बहलोल लोदी को चाहिए मदद की जरूरत। बहलोल लोदी ने क्या किया कि अफगान्स को बुलाना शुरू किया, अफगान्स ऑफ रोह को बुलाना शुरू किया। अफगान जो अफगानिस्तान में सेटल्ड थे उनको बोला कि भाई तुम छोड़ के आओ, इंडिया आ जाओ, इंडिया में तुम्हें मैं पॉवर्टी की इग्नोमिनी से बाहर निकालूंगा, यहां पे मैं तुम्हें इंपॉर्टेंट पोस्ट दूंगा। अब समझिए, अफगानिस्तान की सोसाइटी ट्राइबल है और ट्राइबल सोसाइटी में होते हैं कबीले, और इन कबीलों का होता है सरकार, सरदार, जो राजा मुखिया होता है कबीले का। आप सोचिए, बहलोल लोदी यहाँ पे खुला न्योता दे रहा है अफगान के इन कबीलों को कि तुम इंडिया आओ, मेरी तरफ से लड़ो, जो भी जीतेगा और मेरी तरफ से लड़की जीतने में मेरी मदद करेगा उसको मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पोजीशन दूंगा। अब अफगानिस्तान के अंदर वैसे भी उस समय पे गरीबी, हालत खराब, खाने पीने की चीज नहीं, तो बहुत सारे कबीले के सरदारों ने सोचा कि हम अपने पूरे के पूरे कबीले को लेकर चलते हैं दिल्ली, और वहां से अगर हम इस बहलोल लोदी की मदद कर देते हैं जीतने में तो ओवरऑल हमको बड़ी अच्छी अच्छी जगह मिलेंगी। सबको होता है ना कि यार वहां चलो, वहां कुछ ज्यादा बढ़िया होगा, ये सब कोई सोचता है। और ऊपर से बहलोल लोदी शासक, तो शासक की बात तो लगेगी, मतलब इन ट्राइब्स को भी लगा कि एक ऐसी जगह पे रहेंगे जहां पे शासक ही हमारे साथ का है और खुद का अफगान है, तो हमें कुछ अच्छा चीज मिलेगी। तो अफगानिस्तान से भीड़ में आप देखोगे कि अफगान भर के आना शुरू हो गए इंडिया की तरफ। ये जो रोहराम का रीजन है ना, इसको अफगानिस्तान भी कहा जाता था, उसको उस समय पर पश्तूनख्वा भी कहा जाता था, समझ गए। बाद में इसी रोह शब्द से रोहिल्ला भी निकला है। रोहिल्ला जो डायनेस्टी थी वो भी एक अफगान डायनेस्टी थी। ओके, तो ये सब चीजें हमने यहाँ पे देखी हैं। यहाँ पे देखिए अफगान हिस्टोरियन ने क्या बोला है, Abbas Sarwani adds, on the receipt of these farmans, the Afghan of Rose came like locust to join the service of Sultan Bahlul. Locust जानते हैं ना, लोकुस्ट इन्वेजन। अक्सर कर इंडिया और पाकिस्तान में छोटे-छोटे कीड़े उड़ के आते हैं और क्रॉप्स को तबाह कर देते हैं, उनको लोकुस्ट कहा जाता है। तो यहाँ पे जो अफगान आए अफगानिस्तान की तरफ से इंडिया में, इसको लोकुस्ट के साथ कंपैरिजन किया जा रहा है। भर भर के पूरी की पूरी भीड़ चली आ रही है बहलोल लोदी के लिए लड़ने के लिए। तो Sharqi Dynasty के अगेंस्ट लड़ना है, और ये जो अफगान वॉरियर्स थे ये तो नेचुरल वॉरियर्स थे, कबीलों में इन्होंने एक ही चीज सीखी थी, लड़ना। तो कुल मिला के बड़ी तादाद में यहाँ पे लोग आ गए। हालांकि कुछ हिस्टोरियंस ने बोला है कि ये एग्जैगरेशन था, ऐसा एग्जैक्टली में नहीं हुआ था, लेकिन ठीक है, हिस्ट्री के अपने आप कह सकते हो कि फैसेट्स हैं। यहाँ पे कुछ हिस्टोरियंस बोल रहे हैं कि बहुत ज्यादा तादाद में लोग आए हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं कि उतने तादाद में लोग नहीं आए। तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि हाँ भाई बहुत सारे फाइटर्स लड़ने के लिए आए तो हो सकता है बहुत ज्यादा ना आए हो, नंबर्स पे वेरिएशन हो सकता है। तो अब ऐसा बोला गया कि चूंकि बहुत सारे अफगानिस्तान वाले, अफगान पख्तून वाला और रोह, ये अफगानिस्तान के इलाके से इंडिया में आए, बहलोल लोदी ने अपनी बड़ी आर्मी बनाई और इससे शर्की को हरा दिया। ठीक है, अब इससे जो मुस्लिम सोसाइटी का जो फाउंडेशन था इंडिया में बदल गया। कैसे बदल गया? पहले मुस्लिम सोसाइटी में, मतलब मुस्लिम रूल में टर्क्स डोमिनेंट थे, अब कौन डोमिनेंट हो गया था? अफगान डोमिनेंट हो गए थे। और ये अफगान केवल नॉर्थ इंडिया में डोमिनेंट नहीं थे, ये अफगान अब साउथ इंडिया में भी डोमिनेट कर रहे थे। तो नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया जहां जहां पे भी मुस्लिम डायनेस्टीज थी उनमें जो डोमिनेंट फैक्टर था वो अफगान था। ओके, लोदी सुल्तानों में सबसे इंपॉर्टेंट लोदी सुल्तान कौन था? सिकंदर लोदी। राज कब से कब तक था इसका? 1489 से 1517 एडी तक। ये जो सिकंदर लोदी था, he was an contemporary of Mahmud Begarha of Gujarat and Rana Sanga of Mewar. Mahmud Begarha की कहानी गुजरात की मैं आपको बता चुका हूं, राणा सांगा ऑफ मेवाड़ की कहानी भी मैं आपको बता चुका हूं। इससे पहले की वीडियो में मैंने महमूद बेगरहा के बारे में तो डिटेल में डिस्कशन किया, राणा सांगा के बारे में भी डिटेल में डिस्कशन किया। तो अगर पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं Satish Chandra Medieval History की इस प्लेलिस्ट में, तो देखिए जाके। Sikandar Lodi geared the kingdom of Delhi for the coming power struggle with these states. तो भैया राणा सांगा के साथ लड़ना और महमूद बेगरहा के साथ लड़ना यह तय था, जो कि देखिए उस समय की डायनेस्टीज हैं, कंटेम्प्रेरी डायनेस्टीज हैं। अब अगर एक्सपेंशन करना है, ज्यादा इलाके पे कब्जा करना है, तो आसपास के रूलर्स को तो हराना ही पड़ेगा ना। किसी रूलर के इलाके पे लड़ने के लिए जाओगे तो वो तो तुमको अपोज करेगा ही करेगा, तो जंग होगी, जंग में जूते जो जीतेगा वही यहाँ पे राज करेगा। ओके, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि ये जो सिकंदर लोदी था ये राजा जरूर था, लेकिन इस राजा के अंदर बहुत सारे अफगान सरदार थे।
अब अफगान सरदारों के अंदर एक खास बात होती है कि ये ट्राइबल इंडिपेंडेंस को मानते हैं। They were not accustomed to a very centralised rule. तो भले ही सिकंदर लोदी गद्दी पर बैठा है, लेकिन इसके नीचे जो अफगान सरदार हैं वो कभी-कभी इंडिपेंडेंटली काम करने लगेंगे, वो सिकंदर लोदी की बात ही नहीं सुनेंगे। अब सिकंदर लोदी इन अफगान सरदारों के ऊपर जबरदस्ती ज्यादा से ज्यादा अपना इन्फ्लुएंस जमाने की कोशिश करेगा। और ये सरदार क्या सोच रहे हैं कि ठीक है भाई सिकंदर लोदी गद्दी पर बैठा है बट है हमारे जैसा है, हमारा ही भाई है, बस शहंशाह बन गया। सिकंदर लोदी क्या सोच रहा है कि मैं जो करूंगा वो तुम सुनोगे। अफगान सरदार ऐसा नहीं सोच रहे हैं। अब इन अफगान सरदारों की तलवार पे सिकंदर लोदी की जो कुर्सी है वो जमी हुई है। तो अगर आपको रिपोर्ट करने वाले सरदार आपको अपना बराबर सोचिए, अकबर है, अकबर के नीचे जो गवर्नर्स हैं वो गवर्नर अकबर को इंपॉर्टेंट मानेंगे नहीं। अगर वो गवर्नर ही अकबर को इंपॉर्टेंट मानना कम कर देंगे तो अकबर कैसे राज करेगा। एक राजा के लिए अपनी बादशाहत फिक्स करना बहुत जरूरी होता है, समझ गए। नहीं तो खासकर टोटलिटेरियन चीज में ऐसा बहुत जरूरी होता है, जो बिल्कुल स्ट्रिक्ट टोटलिटेरियन होता है, जो स्ट्रिक्ट डिक्टेटोरियल रिजीम होता है, ये सब तो डिक्टेटोरियल रिजीम थे। सिकंदर लोदी जो बोल देता था वो हो जाता था, इसके बाद जब मुगल आएंगे तो अकबर जो बोल देगा वो हो जाएगा। तो ऐसे केसेस में नॉबल्स का राजा की बात मानना बहुत जरूरी था। तो सिकंदर नॉबल्स को बड़े ह्यूमिलेटिंग तरीके से अपने सामने खड़ा करता था, उनके सामने अपना you know जोर जमाने की कोशिश करता था। ये अफगान सरदारों को अच्छा लगता नहीं था। फिर देखिए क्या लिखा हुआ है, When a royal order was sent, all the nobles had to come out of the town to receive it with due honor. All those who held Jagir had to submit accounts regularly. Drastic punishments were given to those who embezzled money or were corrupt. अब देखिए क्या लिखा हुआ है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर सुल्तान ने कोई फरमान भेजा है तो फरमान को रिसीव करने के लिए सब लोग बाहर आएंगे और वो सैल्यूट वैल्यूट मारेंगे, इस तरीके की चीजें होने लगेंगी। जिन जिन के पास भी जागीर है उस जागीर में कितना पैसा आया, कितना उन्होंने खर्च किया, कहां खर्च किया, उनके अकाउंट की ऑडिटिंग, ये सब करवाने लगा सुल्तान। और जिसने भी करप्शन किया उसको तगड़ी सजा दी जाए, हाथ काट दो, आंख निकलवा दी, ठीक है ना, सर काट दिया किसी का। तो इस प्रकार के जब आप कह लो नियम कानून बनाने लगा सिकंदर लोदी, ये बहुत जरूरी थे नीचे के सरदारों को कंट्रोल करने के लिए। हालांकि कुछ हिस्टोरियंस ने ऐसा भी बोला है कि सिकंदर लोदी जरूरत से ज्यादा आप कह सकते हो बदतमीजी करता था अपने अफगान सरदारों के साथ। तो एक सेकंड के बाद, एक टाइम के बाद अफगान सरदार ज्यादा झेल नहीं पाएंगे। रीजन क्या था कि वो अपने आप को कोई कम नहीं समझते थे। एक्चुअली में अफगान सोसाइटी है ही ऐसी, उसमें एक लिमिट से ज्यादा राजा को इंपॉर्टेंस नहीं देते लोग। उसके बाद एक खास बात यहां पे और थी, देखिए बहलोल लोदी जब मरा था तो उसने किंगडम को अपने बेटों और जो भी उसके रिश्तेदार थे उसमें बांट दिया था। लेकिन बंटवारा चलता नहीं है, एक राजा हमेशा गद्दी पर बैठता है। तो सिकंदर लोदी ने इस बंटवारे को खत्म कर दिया। इसने काफी लड़ाई वड़ाई करी, जंग वंग करी, बट सिकंदर लोदी गद्दी पर बैठा और अपने खिलाफ जितना भी अपोजिशन था हटा दिया। लेकिन जिन लोगों को जो जो भी राजे रजवाड़े मिले थे, जो भी बंटवारा हुआ था, उन लोगों के तो दिमाग में रहेगा ना कि भाई बंटवारा हुआ ये चीज हमारी है।
तो बंटवारे वाला फैक्टर सबके दिमाग में था। उनको लगा कि भाई बहलोल लोदी बांट के गया है, ये सिकंदर लोदी जबरदस्ती हमारे ऊपर अपनी चला रहा है, हमें हमारा हक नहीं दे रहा, हम इसके खिलाफ लड़ेंगे, इस प्रकार की चीजें यहाँ पे चल रही थी। हालांकि सिकंदर लोदी के आप इतनी बुराई भी करना ठीक नहीं है, इसने एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन सेटअप किया था अपने किंगडम में, जस्टिस के ऊपर खासा ध्यान देता था। इसके अंपायर में जो भी हाईवेज वगैरह थी, सड़कें वगैरह थी, उसको इसने साफ करवाया, ओवरऑल सिक्योरिटी करवाई सड़कों पर, रॉबर्स, बैंडिट्स, इस प्रकार की चीजें नहीं थी। जो एसेंशियल कमोडिटीज थी वो सिकंदर लोदी के समय पे अंपायर में सस्ती मिलती थी, तो जनता हल्की फुल्की खुश थी, उनको काम की चीजें ठीक ठाक पैसों में मिल रही थी। एग्रीकल्चर में सुल्तान खासा इंटरेस्ट लेता था, उसने गेहूं के ऊपर और बाकी जो धान थे उनके ऊपर लगने वाली ऑक्ट्राई ड्यूटी को एबॉलिश कर दिया। एक नए प्रकार का उसने न्यू मेजरमेंट सिस्टम शुरू किया। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। गाजी सिकंदरी नाम का एक नया मेजरमेंट सिस्टम शुरू किया यहाँ पे सिकंदर लोदी ने, और इस गाजी सिकंदरी को मुगल रूलर्स भी अडॉप्ट करेंगे। ओके, तो गाजी सिकंदरी जो मेजरमेंट सिस्टम था ये शुरू किया गया था सिकंदर लोदी के समय पे। गाजी सिकंदरी में नाम ही सिकंदर का आ रहा है, सिकंदर लोदी का, और ये मुगल एम्पायर के समय पे भी चलेगा। फिर जो रेंट रोल्स प्रिपेयर किए गए थे सिकंदर लोदी के समय पे, वही शेर शाह सूरी के रेंट रोल्स बनेंगे। कि इब्राहिम लोदी, अभी सिकंदर लोदी के बाद जब फाइनली Lodi Dynasty खत्म होगी, उसके बाद इब्राहिम लोदी आएगा, खत्म होगी, बाबर आएगा, बाबर के बाद हुमायूं आएगा, हुमायूं के बाद शेर शाह सूरी आएगा। ठीक है, तो शेर शाह सूरी भी जिस प्रकार से रेंट रोल्स ओवरऑल जमीनों के ऊपर कितना रेंट मारना है, किस प्रकार से टैक्सेशन करना है, इन सब चीजों के जो मेथड्स अडॉप्ट किए थे यहाँ पे सिकंदर लोदी ने, उनको शेर शाह सूरी भी अडॉप्ट करेगा। अब सिकंदर लोदी को एक ऑर्थोडॉक्स बाइगोटेड किंग कहा जाता था, ठीक है, मतलब वो स्ट्रिक्ट शरिया लॉ के हिसाब से रूल करना चाहता था, इस्लामिक लॉ के हिसाब से। तो वो मुस्लिम्स जो कि शरिया को नहीं मानते थे, इस्लामिक लॉ को नहीं मानते थे, उन मुस्लिम्स को भी सजा देता था यहाँ पे सिकंदर लोदी। जो वुमेन पहले सूफी संतों की दरगाहों पे जाती थी पूजा वगैरह करने के लिए, जब सूफी संतों की याद में कोई प्रोसेशन निकाला जाता था तो कंजर्वेटिव इस्लामिज्म में ये सब चीजें फॉरबिड है। तो यहाँ पे सिकंदर लोदी ने ऑर्डर निकाल दिया कि सूफी सेंट्स की मज़ारों पे या फिर किसी भी मज़ार पे औरतें नहीं जाएंगी। फिर से हिंदुओं के ऊपर जजिया लगा देना। एक ब्राह्मण जो कि ये बोल रहा था कि हिंदू स्क्रिप्चर और मुस्लिम स्क्रिप्चर दोनों बराबरी से इंपॉर्टेंट है, दोनों की हमें इज्जत करना चाहिए, उस ब्राह्मण को ओपनली एग्जीक्यूट कर दिया, मार दिया सिकंदर लोदी ने। बहुत सारे इंपॉर्टेंट हिंदू टेम्पल्स को इसने तोड़ दिया नागरकोट में। जब भी किसी हिंदू डायनेस्टी के अगेंस्ट लड़ाई होती थी और वहां पे जीत जाओ तो ये लोग हिंदू टेम्पल्स को तोड़ने लगते थे। ज्यादातर मुस्लिम रूलर्स में ये बात देखी गई है। एक दो रूलर्स अगर आप छोड़ दो अकबर जैसे, तो ज्यादातर मुस्लिम रूलर्स ने टेम्पल्स को तोड़ने को एक प्रकार का फैशन बना लिया था। एक प्रकार का उनका ये बदला सा होता था कि काफिरों की जो, जो कल्चरल हेरिटेज को खत्म कर देंगे। बहुत ही कम ऐसे आप कह सकते हो कि दूरदर्शी मुस्लिम रूलर्स हुए हैं जिन्होंने स्टेप नहीं अपनाया है। हालांकि एडमिनिस्ट्रेशन के पर्सपेक्टिव से उन्होंने ओवरऑल हिंदुओं को अपना धर्म प्रैक्टिस करने की सुविधा दी। बहुत सारे जो और दूरदर्शी लीडर्स थे उन्होंने अपने एडमिनिस्ट्रेशन में हिंदुओं को शामिल भी किया, बट जंग के समय पे सब जायज होता है, मंदिर दबा के तोड़े गए हैं। उसके बाद सिकंदर लोदी मैग्निफिसेंट ग्रांट्स देता था स्कॉलर्स को, फिलोसफर्स को, मैन ऑफ लेटर्स को, बहुत सारे कल्चर्ड पीपल हर क्लाइमेट के, हर कंट्री के, अरेबिया, ईरान से भी उसके कोर्ट में आके सिकंदर लोदी के सामने अपनी राय देते थे, अपने टैलेंट को प्रदर्शित करते थे। ठीक है भाई, तो ये सब चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। फिर सिकंदर लोदी के समय पे बहुत सारे संस्कृत के वर्क्स को पर्शियन में कन्वर्ट किया गया। सिकंदर लोदी को म्यूजिक में भी इंटरेस्ट था, बहुत सारे संस्कृत वर्क्स और म्यूजिक को भी पर्शियन में यहाँ पे कन्वर्ट किया गया। लार्ज नंबर ऑफ हिंदूज ने सिकंदर लोदी के समय पर पर्शियन सीखी, चूंकि चूंकि स्टेट में अगर नौकरी करनी है, गवर्नमेंट कामों में अगर इन्वॉल्व होना है तो पर्शियन तो सीखनी पड़ेगी। सारा का सारा काम ही यहाँ पे पर्शियन में हो रहा था, समझ गए। फिर कल्चरल रेप्रोचमेंट भी हो रहा था हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में, मतलब हिंदू सोसाइटी और मुस्लिम सोसाइटी में बहुत सारी कॉमन प्रैक्टिसेस आ रही थी। अब देखिए, बहुत सारे हिंदुओं को यहाँ पे मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट किया गया, तो अब एक हिंदू अगर मुस्लिम बनेगा तो एकदम से आप ये तो देखोगे नहीं कि भाई एकदम से ही वो उसने सारी मुस्लिम एक्टिविटीज को इन्वॉल्व कर लिया। जो पहले वो एक्टिविटी करता था थोड़ी बहुत वो हिंदू मुस्लिम धर्म में लेके जाएगा। तो इसलिए आप देखोगे कि हिंदू धर्म में और मुस्लिम धर्म में काफी कल्चरल सिमिलैरिटीज देखने को मिली, और ये कल्चरल सिमिलैरिटी सिकंदर लोदी के समय पे और बढ़ी हैं। फिर सिकंदर लोदी ने अपने डोमिनियंस को धौलपुर और ग्वालियर तक पहुंचाया। इन ऑपरेशंस के दौरान उसने बहुत सारे केयरफुल सर्वे कराए, डिलिब्रेशंस करवाए। आगरा की सिटी को सेलेक्ट किया सिकंदर लोदी ने 1506 में। अब आगरा की सिटी को क्यों सेलेक्ट किया गया? आज की डेट में आगरा आपका ताजमहल के लिए जाना जाता था, लेकिन हम जिस समय की बात कर रहे हैं उस समय पे ताजमहल एग्जिस्ट नहीं करता था। उस समय पे आगरा सिटी की इंपॉर्टेंस क्या थी? तो इस सिटी की इंपॉर्टेंस थी to command the area of eastern Rajasthan and route to Malwa and Gujarat. तो मालवा और गुजरात जाने वाला रास्ता और ईस्टर्न राजस्थान के राजवाड़ों के ऊपर अगर कंट्रोल रखना है तो आगरा इस रिस्पेक्ट से एक बहुत स्ट्रेटेजिक सिटी थी और Lodi डायनेस्टी की ये सेकंड कैपिटल बन के सामने आई। ओके, ईस्टर्न राजस्थान और मालवा में वैसे भी आपका सिकंदर लोदी का इंटरेस्ट था, इसलिए वहां पे उसने आगरा को इतनी इंपॉर्टेंस दी। फिर आप देखोगे कि जो खान ऑफ नागौर था, राजस्थान में जो नागौर नाम की जगह थी, वहां पे जो खान रूलर था, इसको भी अपनी प्रोटेक्शन के अंदर लिया। यहाँ पे सिकंदर लोदी ने, इस रूलर ने भी सिकंदर लोदी को बोला ठीक है माई बाप, मैं आपकी ताकत को मानता हूं। और रणथंभौर जो कि पहले मालवा के प्रति एलिजियंस रखता था, रणथंबोर का एलिजियंस सिकंदर लोदी के प्रति आ जाए, ये भी सिकंदर लोदी ने यहाँ पे बहुत कुछ करने की कोशिश की। उसके बाद आप देखोगे सिकंदर लोदी के बाद गद्दी पर बैठेगा इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी भी मेवाड़ के अगेंस्ट अटैक करेगा, लेकिन मेवाड़ में बैठे थे राणा सांगा और वो इब्राहिम लोदी को पुश बैक कर देंगे। खासकर बात यह थी कि जो इब्राहिम लोदी की जो ताकत थी और जो मेवाड़ की ताकत थी, ये काफी हद तक एक दूसरे को कंपेयर करती थी। अब यहाँ पे एंट्री होगी बाबर की। अगर बाबर की एंट्री ना होती तो हिस्ट्री में एक बहुत बड़ा सवाल है कि इब्राहिम लोदी वर्सेस ये जो मेवाड़ की जंग है इसमें कौन जीतता, क्योंकि जो स्केल्स थे वो इवनली टिल्टेड थे। मेवाड़ भी बहुत ताकतवर था, इब्राहिम लोदी भी बहुत ताकतवर था। तो इस जंग में कौन जीतता ये हमको तब पता चलता अगर बाबर एंट्री नहीं मारता। लेकिन बाबर ने एंट्री मारी, सबसे पहले उसने इब्राहिम लोदी को हराया और बाद में नंबर आएगा मेवाड़ का, राणा सांगा का। तो ये सब चीजें यहाँ पे आपको बता रखी हैं, ठीक है। अब मेवाड़ और लोदी के बीच में लड़ाई क्यों हुई, तो खास बात यह थी कि मालवा में राणा सांगा की बहुत चलती थी और राणा सांगा की आगरा और बयाना नाम की जगह पे भी बहुत चलती थी। तो चूँकि मालवा में, आगरा, बयाना में आपकी राणा सांगा की चलने लगी थी, खासकर मालवा में जो कि एक समय पे मुस्लिम रूल के अंदर था, तो ये बात लोदीज को पसंद नहीं आ रही थी, इब्राहिम लोदी को। तो इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के बीच में लड़ाई होनी ऑलमोस्ट तय थी, लेकिन इस लड़ाई का रुख पलट गया because of the intervention of Babur. उसको हम लोग यहाँ पे मतलब वो बैटल्स के बारे में धीरे धीरे बात करेंगे। ओवरऑल आपको पता ही है कि इब्राहिम लोदी हार गया था जब यहाँ पे बाबर ने इंटरवीन किया था, Lodi Dynasty खत्म हो गई थी। Lodi Dynasty का इब्राहिम लोदी का एक अंकल चला गया था बाबर के पास। इनफैक्ट बहुत सारे हिस्टोरियंस तो ये भी बोलते हैं कि राणा सांगा ने भी बाबर को बोला कि आइए और इस Lodi Dynasty को खत्म करिए, लेकिन बाबर भी एक एक्सपेंशनिस्ट रूलर था, Lodi Dynasty को खत्म करके मेवाड़ के पास तो देखो आना ही था, समझ गए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कश्मीर की। कश्मीर की कहानी में एक बड़ा इंपॉर्टेंट रूलर है जैनुल अबीदीन, उसके बारे में मैं काफी चीजें आपसे बात करूँगा। कश्मीर में कौन कौन से राज रहे हैं, पहले हिंदू राजे रहे हैं, फिर बाद में मुस्लिम शासन आया। कश्मीर को भी एक छोटी सी वीडियो में समझेंगे अगली वीडियो में। तो यहाँ पे इस वीडियो खत्म करता हूँ। I hope कि मैं जो कुछ भी समझा रहा हूँ दोस्तों आपको समझ में आ रहा है। एक कहानी की तरह मैं वीडियो को टेकअप करने की कोशिश कर रहा हूँ, एफर्ट लग रहा है, मैं अच्छा लगेगा मुझे अगर आपको मेरे इस एफर्ट से कुछ ना कुछ फायदा हो रहा है। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें, ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें दोस्तों। इफ पॉसिबल ज्वाइन बटन जरूर दबाएँ। देखिए इस प्रकार के लेक्चर्स, इतने होलिस्टिक लेक्चर्स आपको यूट्यूब में कहीं मिलेंगे नहीं। रीजन बीइंग कि इस प्रकार के लेक्चर्स हर कोई पेड बेसिस पर रखना चाहता है। तो अगर आपको फायदा मिल रहा है तो इन लेक्चर्स को अगर आप देख रहे हैं तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, Telegram group ज्वाइन कर सकते हैं, हर चीज़ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Have a great day friends, good bye, take care, ध्यान रखिए अपना, पढ़ते रहिए।